लेटेस्ट अपडेट और खबरों के लिए टीवीवन इंडिया को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकोन को दबाना मत भूलें भाजपा नेता प्रवीन दरेकर ने मनपायुक्त से की मुलाकात कोबीड नियंत्रन और स्वास्त सुविधाओं का लिया जय जा विदान परिसद में नेता विफक्ष प्रवीन दरेकर ने आज नईमबई मनपायुक्त ये भी मिसाल से मुलाकात की और कोबीड नियंतरन इंतजामों और स्चेवा सुविधाओं पर चर्चा की उनके साथ पुर्वमंत्री विधायक गनेशनाई के मंदा मात्रे भी मीडिया ब्रीफिंग में भाश्वा विदायक प्रवीन दरेकर ने कहा कि नईमबई थाने में कोरोना से निपटने परियाप्त मेडिकल सुविधाओं का अभाव है जहाँ केर सेंटर हैं वहाँ चिकेट साकर मी नहीं है उन्होंने नईमबई में आवश्चक सुविधाओं की कमी के सवाल पर कहा कि हमने आयुक्त से मांग की है और उमीद है कि जल्दी स्वास्त सुविधाओं की कमी को पूरा करने का प्रयास किया जाएगा प्रवीन दरेकर ने कोरुना काल में आयुक्तों के ट्रांसफर और प्रशाशन के साथ सरकार के समन्वे के अभाव पर उद्धो सरकार की जम कर खिचाई की उन्होंने कहा कि तबादले में भी महा अगारी की बंदरबाट चल लही है मेरे को जो प्रेजेंटेशन दिया उसमें सफीसियन वेंटिलेटर साखड़ा आया लेकिन हमने बताया कि आपके दिये हुए अकड़ो और ग्राउंड में वस्तुस्तिती अलग है अगर आपके पास सफीसियन वेड़ा है तो लोग क्यों बं मालते हैं वेड़ उपलब्द नहीं अगर आपके पास वेंटिलेटर है तो क्यों लोग बोलते हैं वेंटिलेटर की वेवस्ता नहीं है आपके पास ऑक्सिजन की वेवस्ता है तो क्यों लोग बोल रहे हैं अब जो ज़रूरत है वो उपलब्द वो कर रहे हैं वैसा उन्हों ने आयुपता ने हमें आश्वासन दिया है जो इंटेंसिव इसिसियत और मनुश्यवल की आवशक्ता है उसके बारे में भी तुरत वो लोग अभी इसके उपर कारियावाई करने जा रहा है और मनुश्यवल और वेंटिलेटर जल से जल खुपलब्द करने का दावा आयुपता ने किया सरखार और प्रशासन में इतना भी समवात है उसकी वज़ेचे सब यह प्रॉब्लेम क्रियेट होते है अभी लेब का रिजल्ट थुरत आना चाहिए एक दिन में क्योंकि इसका परिणाम आईसा होता है चार दिन अगर लेट आएगा तो वो पॉजिवल रहेगा तो पूरा बावबर भूंता रहता है किया गर में रिलेटियू में दोस्तों में तो तुम्हारा रिपोर्ड आने तक वो अने लोगों को प्रादरभाव कर सकता है तो तुरत not result आना चाहिए है यहांpay स्वाप शेंटर लेब की वमभा आवशकता है वा आयक्टो को बोला है तो तुरत नता काई बहुलने तातकाल लाब ते तीन चार दिवसार या टिकाने उपलबदग करताया और ते चामड़ ती लाब स्याफ सेंटर जहल कि तातकाल अपले जा रिजल ते या टिकाने यहील कर बंजे हास ग्या पाए करंजर इते लाब नसें तप मुंबईला पाठवाय लागत में यही परें तिते तापासी परें तिते लोड अस्तो और या चार पास दिवसा मधे या टिकाने आणिके प्रादुरुबवाव वाडु शोकतो अमारी वावना प्रामानिक है गरीबों को जादा बिलाना नहीं चाहिए और उसके लिए हम लोग लड़ेंगे सरकार के साथ उस्किटल के साथ इस दोरान पुर्व मंत्रियों विदायक गनेशनाईक ने प्रतिकरिया देते हुए कहा कि नविमबई में नागरी कोरोना से जान गमा रहे हैं लेकिन अभी भी प्रशाषन लचर भूमिका में है उन्होंने कहा कि अधी हबते भर में मनपास पतालों को खाली नहीं किया गय बंदा मात्रे ने रेम डिसीवर इंजेक्शन की 40,000 कीमत को कम करने के आस्वासन पर आयुक्त की सराहना भी की आई ये सुनाते हैं दोनों नेताओंने क्या कहा अक्षिजन जिसकी ज़्यादा सुविदा करके वाशिका उस्पिटल एरोलीका नेरूर करने के जनरल ऑस्पिशन के लिए खुदा करने का उन्होंने इरादेवक्त किया और उस पर वो बड़ी ये सहे मता के साथ गती से काम करें मैंने तो उनको बोला है कि अबे आखी बात है आज अपोशन लिडर के साथ में तो आज उनका ही लित्रुत में सब जो बाते हो गई मैंने उनको चेता उनकी है कि भाई दिखे इसमें राजनीती नहीं है ये नीड आफ द पीपल मैंने एक उदारन देया कि एक हस्पिटल में दो लाख रुपे डिपोईट किया तीन लाख रुपया और मांगा है खले ऑपरेशन का उसके बाद में दवापानी आलो तो दस ल मैं कि आज ये दो तीन होस्पिटल है ये करोना के लिए तभी कोई मुष्किल थी अपने पास उस्पिटल नहीं था 20 लीटर के साथ इसले वास्का किया गया अभी अपना दिरे दिरे ऑस्पिटल बंढ रहे तो ये सपिटल को मुक्त करा के रेगूलाइस जो पेशेंट है के ले करो कमिश्णर ने आज डिमांड मांग ली है उसके बाद चालीस हजार का इंजेक्शन की बात रखी गई दरेकर साम ने भी कहा कि यह गरीब लोगों के लिए जोपरपट्टी वसी के लिए चालीस हजार का इंजेक्शन बहुत महींगा है सामन नागरिक के लिए वह भी आज करने का पालिका ने सोच लिये तीसरी बात जो मनुष्य बहल नहीं है यह जो करोना बढ़ रहे है लोग क्या कर रहे गर में दस दत बार बारा लोगों को रहे है सिंतेस दिखाई नहीं दे रहे है और इसके लिए गर में वो पैल रहे है अभी मुंबे महानगरपाली का कमिशनर क्या करेगा मनुष्यबल नहीं है डॉक्टर नहीं है सिस्टर नहीं है जो पेंटी लिटर चाहिए वो नहीं है बहुत सारी चीज की कम तरता है कभी लगा नहीं था कि करोना जैसा रोग आएगा पहला होगा रहा हमको यह सब करनी पड उसकी ताकत बनके उसके सामने कड़ा रहना चाहिए या हमने उसकी बदली करनी चाहिए या हमने उसको गाली देना चाहिए हम उसके लिए आज उसकी ताकत बनके कड़े रहेंगे तो जाके नभी मुंबई के जो पेशन बढ़ रहे दिन बदिन वो कम करने काम सोचना चाहि आज की मिटिंग विरोधी पक्षेनेदा ने बहुत अच्छी से लिए उसमें से काफी मुद्धे उबर के आए और कमिश्णर ये सब काम करना चाहता है और हम लोग भी सब साथ मिलके करोना से मुकाबला करना चाहते हैं विरो रिपोर्ट टीवी वन इंडिया